डियर स्टूडेंट्स, आप लोग फिर से ध्यान दीजिए, यहाँ पर MessageWriting के लिए फॉर्मेट दिया हुआ है। आप लोग देखिए, MessageWriting के लिए भी क्वेश्चन आ सकता है और ये सभी क्वेश्चंस जो फॉर्मेट आधारित है इसको आप लोग अच्छे से समझिए। MessageWriting के लिए फॉर्मेट है बहुत छोटा सरल है। आप लोग एक बॉक्स बनाइए, एक फोर बाई फोर का एक बॉक्स, बॉक्स बनाइए और उस बॉक्स के अंदर आप, आ, सबसे ऊपर की लाइन में बीचों बीच आप लिखिए स्पेलिंग मैसेज की और मैसेज कैपिटल्स में लिखें और मैसेज के नीचे की लाइन में आप उसी लाइन में लेफ़्ट में जिस दिनांक को आप मैसेज लिख रहे हैं उस दिनांक को लिखें, डेट यहाँ पर लिखिए और उसी के सामने जिस समय आप मैसेज लिख करके हमारे अपने घर से बाहर जाने वाले हैं तो वो टाइम यहाँ पर डालिए। मैसेज लिखने की आवश्यकता कब आती है? जब हम घर पे होते हैं और हमारे अलावा उस, उस समय हमारे घर पे कोई भी नहीं है और हमको अचानक कोई फ़ोन आता है या हमको कोई मैसेज आता है कि आपको फलानी जगह पर आना है या कोई काम पे, काम पे जाना है, तो हमको घर छोड़ के जाना पड़ता है। ऐसी स्थिति में हम एक कागज़ पे मैसेज लिख करके हम आसपास की जगह पर जहां हमारे घर के लोग आते हैं वहां पर उनको आसानी से मिल जाए, देख पाए हमारे बारे में, हम कहाँ गए इसके बारे में जानकारी उन्हें मिले, उसके लिए हम मैसेज लिखते हैं। तो आप यहाँ पर लिखिएगा, आप जिसको भी लिखना चाहते हैं, यानी क्वेश्चन पेपर के आधार पर होगा। आ, यदि आपको मैसेज फादर को लिखना है तो डियर शब्द के बाद आप फादर, मदर को लिखना है तो मदर या ब्रदर या सिस्टर या जो भी क्वेश्चन के हिसाब से होगा उसके हिसाब से आप केवल इस चारों में से कोई भी एक शब्द ही यूज़ करें, जो भी क्वेश्चन के अनुसार सही है उसको यूज़ करें। प्रॉपर ही होना चाहिए। यदि आपको क्वेश्चन में कहा गया है write a message to your brother, तो फिर आप डियर ब्रदर लिखेंगे और डियर मदर नहीं लिखेंगे, क्योंकि आप गलती से भी ये ना करें, क्योंकि आप लोग जब कोई, अ, आठ दस इस प्रकार के क्वेश्चंस को आप लोग अध्ययन करके रीडिंग करके यदि चले जाते हैं तो आप कंफ्यूज ना हो। उस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लेना कि मैसेज किसको लिखना है, फ्रेंड को लिखना है कि ब्रदर को लिखना है कि सिस्टर को लिखना है कि फादर या मदर। उसके बाद उसके नीचे मैसेज का जो कंटेंट है, यानी कंटेंट आपको दो या ढाई या तीन लाइन में, उससे ज़्यादा नहीं लिखना है। यानी आपको बताना है कि मुझे एक फ़ोन कॉल आया था और मुझे अचानक वहाँ पर बुला लिया गया है, मैं, अ, होकर के इतनी देर में वापस आ रहा हूँ। इतनी चीज़ें आपको English में लिखना है, इससे ज़्यादा कोई यानी मैसेज है शॉर्टेस्ट वे में आपको अपनी बात सामने वाले के लिए लिख के छोड़ के जाना है। इस कारण से आप लिखिए। आप उसके नीचे आप केवल नाम लिखिएगा। यहाँ पर कोई यूअर्स लविंगली, यूअर्स ओबीडिएंटली वगैरह कुछ भी लिखने की आवश्यकता नहीं है। MessageWriting में केवल आप लास्ट में लेफ्ट में आप अपना नाम लिखिएगा और MessageWriting वाला काम भी आप बॉक्स में करिएगा। अभी तक जो भी आपने देखा है वो सारी Skill Development वाला जो कार्य है उस कार्य के लिए बॉक्स में यानी पर्टिकुलर फॉर्मेट बॉक्स के माध्यम से है, बॉक्स के अंदर ये लिखना ज़रूरी है। इस कारण से आप लोग अच्छे से देखिए। यदि आपका फॉर्मेट के हिसाब से ये सब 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 कुछ सही है और कंटेंट यदि कुछ गलत है तो भी आपको कोई ज़्यादा पनिशमेंट नहीं मिलेगा, आपको अच्छे से अच्छे नंबर मिलेंगे। धन्यवाद।